So good morning friends, welcome to my channel EDWARD WINGS. And आज class seven JKPSC assistant registrar cooperative society की छः क्लासेस जो हैं इससे पहले लग चुकी हैं। सातवीं क्लासेस जो है वो आज है। एंड आज का टॉपिक जो है वो है Jammu Kashmir cooperative societies act 1989। ठीक है, काफ़ी लंबा जो है ये टॉपिक है, इसको हम दो हिस्सों में पढ़ेंगे। पार्ट वन जो है वो Part-A जो है वो हम आज पढ़ेंगे एंड Part-B भी इसका आएगा, आखिरी पार्ट रहेगा, वो आपको आज शाम तक मिल जाएगा या कल जो है वो आपको अपलोड मिल जाएगा। तो टोटल कुल मिलाकर 16 Chapters जो हैं इस Jammu Kashmir cooperative societies act 1989 के हैं। 16 में से 8 जो हैं हम वो आज पढ़ लेंगे और नेक्स्ट जो 8 बचेंगे वो हम Part-B में पढ़ लेंगे। ठीक है, तो इस वीडियो का पीडीएफ जो है वो आपको Telegram Channel पर मिल जाएगा, जिसका लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ओके, एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले ये मेरे फ्रेंड का एक चैनल है JK UT exam से, यहाँ पर आपको जेके एसएसबी के रिलेटेड जितने Mcqs वगैरह हैं वो आपको यहाँ पर अलग-अलग वीडियोस में आपको देखने को मिलेंगे। तो आप जो हैं इस चैनल पर विजिट करके देखकर सब्सक्राइब जो है वो कर सकते हैं। लिंक जो है इसका मैं आपको आई बटन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस चैनल का लिंक भी प्रोवाइड कर दूंगा, तो प्लीज़ विजिट कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा ये channel. Okay, and video start करने से पहले एक और जो है रिमाइंडर मैं आपको देना चाहता हूँ कि जो Assistant registrar की जो फॉर्म है 16 जून, क्योंकि उसकी आखिरी डेट है और आज 13 जून है, तो सिर्फ 2-3 दिन बचे हैं। तो जिन भी बच्चों ने नहीं भराया तो प्लीज़ जल्दी भरा दीजिए, क्योंकि जेकेएसएसबी की तरह ये डेट एक्सटेंड नहीं होगी। 16 जून अगर आखिरी डेट है तो 16 जून को ही आपको फॉर्म भरना है, उसके बाद एक्सटेंशन आपको नहीं मिलेगी। तो प्लीज़ जिसने भी नहीं भरे हैं और जो प्रिपरेशन करने के मूड में है, प्लीज़ जाइए और 3 दिन में फॉर्म अपना भर लीजिए। ओके, स्टार्ट करते हैं अब वीडियो। देखिए, Jammu Kashmir cooperative societies act 1989 जो है, ये इससे पहले जो था जम्मू कश्मीर में Co-operative societies को लेकर जो एक्ट चलता था वो 1960 का एक्ट चलता था। ठीक है, और 1960 से लेकर 1989 तक जो है ये 1960 के ही रूल्स जो है वो Co-operative societies पर लगते थे जम्मू कश्मीर के अंदर। लेकिन 1989 में कुछ रिविजन्स उसमें हुई, कुछ Amendment हुए और एक नया कानून जो है वो लाया गया, जिसने इस 1960 का जो एक्ट था Jammu Kashmir cooperative societies act, इसको रिपील किया और इसको रिप्लेस किया। ठीक है, क्या मकसद था इसका? मकसद यही था कि कंसोलिडेट करना जो पुराने लॉज हैं, जो जितने भी कानून हैं उनको कंसोलिडेट करना, उनको अमेंड करना नए तरीके से और जान उनमें लाना। जितने भी कानून जो थे Co-operative societies में थे, हमारी एरस्टवाइल जो जम्मू कश्मीर स्टेट थी, तो उसके कानून जितने भी Co-operative societies के कानून उसमें पहले थे उनको अमेंड करना, उनको कंसोलिडेट करना और स्ट्रेंथन करना, ताकि कोऑपरेटिव्स जो है उनकी डेवलपमेंट हो सके बेस्ड ऑन DPSP, ठीक है, जितने भी directive principles of state policies जो हमारे पहले Jammu & Kashmir का जब संविधान अलग होता था, जब ये 1989 में एक्ट आया था तब हमारा संविधान अलग था, हमारे जो DPSP थे directive principle of state policies वो अलग थे, उनके बेसिस के ऊपर cooperatives societies जो हैं उनकी भी डेवलपमेंट हो सके, ये जो है ये मेन मकसद था। अब जो है ये सेंटर के D S P S, D P S P को फॉलो करते हैं, तो ये थोड़ा बदलाव आया है इसमें। लेकिन जब ये कानून बना था तब क्या सिचुएशन थी, तब इसका क्या मेन एम, मेन पर्पस था, वो हमने देखा। ओके, इसको गवर्नर की एसेंट मिली जब लेजिस्लेटिव असेंबली में ये जो बिल पास हो जाता है, लेजिस्लेटिव काउंसिल में भी बिल पास हो जाता है, उसके बाद जब ये गवर्नर साहब के पास जाता है तो गवर्नर की एसेंट इसको 8 जुलाई 1989 को इसको गवर्नर की एसेंट मिलती है। उसके बाद 11 जुलाई 1989 को ये गवर्नमेंट गैजेट में आपको पब्लिशमेंट इसकी देखने को मिलती है और उसी दिन से जो है ये कानून जो है कोऑपरेटिव्स को लेकर ये एक्ट जो है वो हमारी स्टेट में लागू हो जाता है। ओके, टोटल अगर आप देखोगे इसके 16 चैप्टर हैं और 177 सेक्शंस जो हैं, 16 Chapters के अंदर आपको 177 सेक्शंस देखने को मिलेंगी। तो 177 सेक्शंस तो हम नहीं सारी पढ़ने वाले, क्योंकि आ, सारी जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, जितने भी इंपॉर्टेंट हैं वो हम ज़रूर पढ़ेंगे, लेकिन एक एक सेक्शन को याद रखना आपके लिए मुश्किल भी होगा और मुझे नहीं लगता कि एक एक सेक्शन जो है वहाँ से पूछी भी जा सकती है। तो सेक्शंस याद रखना जो है ये थोड़ा मुश्किल भी है, इतनी ज़रूरी भी नहीं है, लेकिन आपको Chapters जो हैं एटलीस्ट 16 चैप्टर जो हैं वो आपको याद रखने ज़रूरी हैं कि 16 चैप्टर किस किस चीज़ के साथ डील करते हैं। तो ये Chapters हैं 16। यहाँ पर चैप्टर ए जो है प्रीलिमिनरी के साथ यानी डेफिनेशंस वगैरह के साथ डील करता है। बी जो है ये बताता है रजिस्ट्रेशन कैसे होगी cooperatives societies की हमारे J&K में। इसी तरह जो आप देखेंगे तो यहाँ पर पढ़ेंगे तो 16 जो हैं वो Chapters आपको देखने को मिलेंगे और इसके अंदर ही 177 सेक्शंस जो हैं अलग-अलग वो इसके साथ डील करती हैं। तो आज की वीडियो में हम ये पहले 8 जो Chapters हैं इसके अंदर जितने भी सेक्शंस हैं, जितने इंपॉर्टेंट सेक्शन हैं उसके साथ उसके उसकी बात हम करेंगे। और कल की जो वीडियो या शाम को आपको जो वीडियो में देखने को मिलेगी उसमें हम जो नेक्स्ट 8 Chapters जो हैं इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट सेक्शंस हैं उसके बारे में बात करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं पहले, सबसे पहले तो 16 Chapters जो हैं वहाँ पर आपको ये लगभग ये 70 पेज की ये गवर्नमेंट साइट जो है Jammu & Kashmir cooperatives की गवर्नमेंट साइट पर आपको जो है ये पीडीएफ इसकी मिल जाएगी। इसके अंदर सारी डिटेल है, इसी को पढ़िए, इसके बाहर जाने की बिल्कुल भी आपको ज़रूरत नहीं है, इसी के अंदर से ही सब कुछ आने वाला है। तो इसके ऊपर भी काफ़ी सारा मटेरियल जो है लगभग टोटल 70 पेज जो है इस पीडीएफ के हैं, काफ़ी सारा मटेरियल, लेकिन हमें सारा नहीं पढ़ना, जो हमें इंपॉर्टेंट है, जो हमें एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है उसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। और जो भी इंपॉर्टेंट है वो मैंने हाईलाइट करके रखा है इस पीडीएफ में। ये पीडीएफ भी आपको Telegram Channel पर मिल जाएगी, हाईलाइटेड पीडीएफ मिलेगी। तो सिर्फ जो हाईलाइटेड पोर्शन है उसी के ऊपर हम फोकस करेंगे, वही इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी इरेलीवेंट हैं, एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैं कहता हूँ इरेलीवेंट है, अदरवाइज़ cooperatives societies के लिए तो वो हर चीज़ जो है वो मायने रखने वाली है। तो जो हाईलाइटेड पोर्शन है उसी के ऊपर फोकस कीजिए। तो देखिए सबसे पहले तो ये चीज़ें मैंने आपको बता दी, गवर्नर की एसेंट जो है वो 8 जुलाई को मिली है, then gazette में 11 जुलाई को मिला, एंड ये जो है इसका पर्पज़ ये भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो चैप्टर 1 जो है वो प्रीलिमिनरी से, ठीक है। प्रीलिमिनरी मीन्स कि डेफिनेशंस वगैरह जितनी भी हैं उसके साथ डील करता है कि बोर्ड का क्या मतलब होता है, बाई लॉज का क्या मतलब होता है, चीफ एग्जीक्यूटिव का मतलब क्या होता है। तो ये डेफिनेशंस वगैरह तो आपको ना ही एग्ज़ाम में आने वाली हैं, और आई भी तो आपको डेफिनेशंस का तो पता ही है, बोर्ड क्या होता है ये I think आप सबको पता ही होगा, या कोऑपरेटिव बैंक्स क्या होते हैं ये सब कुछ आपको पता है। तो इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है और चीज़ें ऐसी हैं जो डेफिनेशंस तो आपको पता ही होंगी। तो पहला पार्ट चैप्टर जो है वो हमारे काम का नहीं है, हम चैप्टर 2 से स्टार्ट करेंगे। चैप्टर 2 में आता है रजिस्ट्रेशन ऑफ cooperatives societies, कि cooperatives societies की रजिस्ट्रेशन कौन करेगा, कैसे करेगा, क्या तरीका रहने वाला है, ये जो है हम डिस्कस करेंगे। और इसमें सबसे पहले तो रजिस्ट्रेशन की पावर जो है Jammu and Kashmir में cooperatives societies की रजिस्ट्रेशन की पावर किसको मिल गई है, वो है रजिस्ट्रार को, ठीक है। Registrar of the cooperative societies, वो जो है जितनी भी cooperatives societies हैं इनको रजिस्टर करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी इसके पास है, ओके। और रजिस्ट्रार का अपॉइंट कौन करता है, रजिस्ट्रार कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी का मेंबर नहीं रहता है, इसे गवर्नमेंट जो है वो अपॉइंट करती है। और आप जो हैं अब डेप्यूटी रजिस्ट्रार के तौर पर अगर आप जाएंगे, Assistant registrar के तौर पर, तो आपकी भी नेक्स्ट प्रमोशन जो है वो रजिस्ट्रार की ही होने वाली है। तो ये पावर जो है ये आपके पास रहेगी कि आप cooperatives societies की रजिस्ट्रेशन जो है वो आपके हाथ में रहने वाली है, ओके। इसके बाद नीचे अगर हम चलेंगे तो एप्लीकेशन जो है, यानी मान लीजिए कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी जो है वो रजिस्टर करवाना चाहती है कुछ खुद को, तो वो एक एप्लीकेशन देती है और क्या-क्या उसमें रहते हैं रूल्स वगैरह। देखिए जो एप्लीकेशन रहती है फॉर्म, एप्लीकेशन फॉर्म, ये एक ऐसे फॉर्मेट में देना पड़ता है जैसे जैसा भी रजिस्ट्रार आपको बताएगा कि इस चीज़ का फॉर्मेट है और उस पर क्या-क्या इन्फॉर्मेशन चाहिए ये भी रजिस्ट्रार ही आपको बताता है। तो कोई भी नई कोऑपरेटिव सोसाइटी अगर रजिस्टर करने के लिए जाती है रजिस्ट्रार के पास, तो रजिस्ट्रार जो है उन्हें एक फॉर्म देता है, प्रेस्क्राइब फॉर्मेट पर होता है और उसमें जो भी जो डिटेल्स मांगी होती हैं वो डिटेल्स जो है भरकर एप्लीकेशन फॉर्म वो देना पड़ता है, ठीक है। मेन क्या रिक्वायरमेंट्स रहती हैं अगर सोसाइटी जो है उसे रजिस्टर करवाना है, तो सबसे पहले तो अगर कहता है कि प्राइमरी एग्रीकल्चर सोसाइटीज़ हैं तो उसमें मेंबर्स जो हैं वो लगभग 100 से कम नहीं होने चाहिए। तो प्राइमरी एग्रीकल्चर सोसाइटीज़ की अगर रजिस्ट्रेशन आप करवा रहे हैं तो उसमें 100 से कम मेंबर नहीं एटलीस्ट होने चाहिए। और प्राइमरी नॉन एग्रीकल्चर सोसाइटीज़ की अगर रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं तो उसमें कम से कम 50 लोग होने चाहिए, 50 लोगों से कम नहीं होने चाहिए, अदरवाइज़ जो है वो आपको रजिस्ट्रेशन वहाँ पर नहीं मिलेगी, ओके। और मान लीजिए एक फैमिली में हस्बैंड एंड वाइफ जो है वो एक फैमिली में हस्बैंड एंड वाइफ तो होते ही हैं, तो उन्हें एक मेंबर गिना जाएगा, उनको दो नहीं गिने जाएंगे, ठीक है। तो उनको एक मेंबर गिना जाएगा, यानी आपके पास 50 कपल जो हैं वो प्राइमरी नॉन एग्रीकल्चर सोसाइटीज़ में होने चाहिए और पचास सौ कपल जो हैं वो आपको प्राइमरी एग्रीकल्चर सोसाइटीज़ में होने चाहिए, ओके। उसके बाद मेंबरशिप जो है ये ओपन रहती है, यानी हर कोई कोई भी आके रजिस्ट्रेशन करवा सकता है जो भी फुलफ़िल कर रहा है क्राइटेरिया। तो कोई ऐसी स्पेसिफिक नहीं है कि इनकम बार है या कोई रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू होना चाहिए, कोई पॉलिटिकल पार्टी से होना चाहिए, हर किसी के लिए ओपन है, कोई भी आगे रजिस्ट्रेशन करवा सकता है अपनी सोसाइटी, ओके। लेकिन मान लीजिए जो एप्लीकेशन लेकर गया है, जो भी रजिस्ट्रार के पास जो भी एप्लीकेंट गया है अगर बाय the वे, तो वो उसकी उम्र जो है वो 18 साल से ऊपर होनी चाहिए। यानी जो भी एप्लीकेंट रहेंगे रजिस्टर रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए वो 18 साल से ऊपर के होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि 18 साल से नीचे अगर कोई बच्चा जा रहा है, अडल्ट नहीं है जो, तो उस वो अगर रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए जा रहा है तो वो एलिजिबल नहीं रहेगा। तो 18 साल से ऊपर आपका होना बड़ा ज़रूरी है, तभी जाकर आप जो है अप्लाई कर सकते हैं किसी भी सोसाइटी की रजिस्ट्रेशन के लिए, ओके। उसके बाद मान लीजिए रजिस्ट्रेशन के लिए आपने एप्लीकेशन फॉर्म भर दिया है और अगर रजिस्ट्रार को लग रहा है कि आपके फॉर्म में जो भी आपने डिटेल्स भरी हैं वो सब ठीक हैं, कोई भी किसी भी कानून का हनन नहीं हो रहा है, सब कुछ रूल एंड रेगुलेशन के साथ है और आप सब क्राइटेरिया जो हैं उसको फुलफिल कर रहे हैं रजिस्ट्रेशन के लिए, तो रजिस्ट्रार क्या करेगा, रजिस्ट्रार जो है वो आपकी सोसाइटी को रजिस्टर कर लेगा। लेकिन रजिस्ट्रेशन आपकी जो इनिशियल में होगी वो प्रोविजनल रहेगी, वो परमानेंट रजिस्ट्रेशन नहीं रहेगी। यानी नई सोसाइटी अगर कोई रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए जाती है रजिस्ट्रार के पास तो वो उसे सबसे पहले प्रोविजनल अलॉटमेंट देता है। प्रोविजनल अलॉटमेंट कितनी होती है, छः महीने के लिए। यानी जब भी आप रजिस्ट्रेशन के लिए जाते हैं तो रजिस्ट्रार अगर देखता है कि आपके सब क्राइटेरियाज अगर आप पूरे फॉलो कर रहे हैं तो आपको वो छः महीने की सबसे पहले प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन देगा। और फिर उन छः महीने में आपको तीन चीज़ें करनी हैं। छः महीने में आपको कैपिटल बिल्डिंग के जितना रजिस्ट्रार बताएगा उतनी कैपिटल आपकी होनी चाहिए, उन छः महीने में बन जानी चाहिए। उसके बाद मेंबरशिप मोबिलाइजेशन होनी चाहिए, आप और और मेंबर जो है अपने सोसाइटी के साथ जोड़ते रहने चाहिए। उसके बाद जो भी प्रोजेक्ट्स प्लान जो आपने ऑफ़र किए होंगे कोऑपरेटिव सोसाइटी को बनाने के लिए, वो प्लान्स जो हैं वो पूरे डेवलपमेंट करने चाहिए, उनमें इम्प्रूवमेंट होने चाहिए। और अगर फिर ये छः महीनों में आप ये सारी चीज़ें कर रहते हैं कर लेते हैं तो उसके बाद जो है आपको रजिस्ट्रार जो है वो परमानेंट रजिस्ट्रेशन का सर्टिफिकेट देगा। एंड उसके बाद जो आपकी सोसाइटी जो है वो साल भर सॉरी पूरी उम्र जो है वो काम कर सकती है। और कई सोसाइटीज़ में कहता है क्या कई बार कि रजिस्ट्रार जो है वो देखता है कि कोई क्राइटेरिया फुलफिल नहीं हो रहा है तो वो आपको रजिस्ट्रेशन नहीं देगा सोसाइटी।
ठीक है, तो जिसकी क्राइटेरिया जो मैच नहीं कर रही होगी सोसाइटी, उसकी सोसाइटी को रजिस्ट्रेशन से रिफ्यूज़ल मिलेगा, यानी उसकी रजिस्ट्रेशन नहीं होगी और उसे ऑर्डर ऑफ रिफ्यूज़ल जो है वो दिया जाएगा और उसमें उसको रीज़न बताए जाएंगे कि क्यों आपकी सोसाइटी जो है वो रजिस्टर नहीं हो सकती। ओके, उसके बाद जिनकी सोसाइटी रजिस्टर हो जाती है उन्हें फिर एक रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट दिया जाता है रजिस्ट्रार के ऊपर। पहले छः महीने के लिए प्रोविजनल सर्टिफिकेट दिया जाता है जिसमें रजिस्ट्रार के साइन होते हैं, और छः महीने के बाद अगर वो ऑब्लिगेशंस वगैरह को पूरा कर देते हैं तो उसके बाद उनको एक परमानेंट रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जो है वो रजिस्ट्रार के रजिस्ट्रार से मिलता है और वो रजिस्ट्रार के उस ऊपर साइन होते हैं और वो सर्टिफिकेट जो है वो कॉन्क्लूसिव एविडेंस की तरह काम करता है कि ये सोसाइटी जो है वो वाकई में जो है इस एक्ट के अंदर रजिस्टर है, ये सोसाइटी जो है वो इलीगल नहीं चल रही। ओके, उसके बाद रजिस्ट्रेशन की बात आती है कि लिमिटेड होगी या अनलिमिटेड होगी जम्मू कश्मीर के अंदर। तो यहाँ पर ये कहा जाता है कि जब तक गवर्नमेंट कोई स्पेशल या जनरल ऑर्डर से ये ना कहे कि भाई अनलिमिटेड लाइबिलिटी के अंदर किसी चीज़ को रखना है, तब तक जो है Jammu Kashmir cooperative societies act के अंदर जितनी भी सोसाइटियाँ रजिस्टर होंगी वो लिमिटेड लाइबिलिटी के साथ ही रजिस्टर होंगी। आपको पता है कि इंडिया में भी लिमिटेड लाइबिलिटी ही Cooperatives societies की रहती है और जम्मू कश्मीर में भी यही अडॉप्ट किया गया कि जो भी सोसाइटीज़ रजिस्टर होंगी वो जनरल अगर हम देखें तो लिमिटेड लाइबिलिटी के साथ ही अगर रजिस्टर होंगी तो होंगी। हाँ, अगर गवर्नमेंट चाहे तो किसी टाइम पर अगर स्पेशल ऑर्डर वगैरह निकाले कि भाई अब के बाद जो है अनलिमिटेड लाइबिलिटी या कोई भी और तरह की लाइबिलिटी लगानी है तो वो आप लगा सकते हैं, लेकिन नॉर्मल सर्कमस्टांस में अभी तक यही है कि हर सोसाइटी जो रजिस्टर रहेगी वो लिमिटेड लाइबिलिटी के साथ ही रजिस्टर होगी। ओके, उसके बाद अब कहते हैं कि कोऑपरेटिव सोसाइटी रजिस्टर भी हो गई है, उसके कानून भी बन चुके हैं। मान लीजिए कानूनों में अमेंडमेंट लाना है, उसके बाई लॉज जो हैं उनमें अमेंडमेंट लाना है, तो क्या ला सकते हैं या नहीं ला सकते हैं? तो कहते हैं कि सबसे पहले तो अगर सोसाइटी को ये लगता है कि हमें कुछ बदलाव लाने चाहिए तो वो उसका प्रपोज़ल जो है वो रजिस्ट्रार को देंगे। ठीक है, प्रपोज़ल देंगे रजिस्ट्रार को कि भाई ये हमें अमेंडमेंट करने हैं और इस तरह से अमेंडमेंट हमें चाहिए, और साथ में कारण भी बताने पड़ेंगे कि आप अमेंडमेंट क्यों चाहते हैं। और अगर मान लीजिए रजिस्ट्रार जो है वो सेटिस्फाइड हो जाता है कि जितने जो भी अमेंडमेंट बताए जा रहे हैं सोसाइटीज़ की तरफ से ये ठीक हैं, कोई कानून के ख़िलाफ़ नहीं है, इस एक्ट के ख़िलाफ़ नहीं है, लोगों की वेलफेयर के साथ हैं, तो वो इन अमेंडमेंट को जो है वो रजिस्टर कर लेगा। ठीक है, उस सोसाइटी का जो अलग से रजिस्टर रहेगा वहाँ पर इन अमेंडमेंट्स जो हैं इनको रजिस्टर कर लिया जाएगा। उसके बाद रजिस्ट्रार क्या करेगा, रजिस्ट्रार जो है वो फॉरवर्ड करेगा सोसाइटी को इस copy of this registered amendment. ठीक है, अपने रजिस्टर में भी उसने अमेंडमेंट जो है उन्हें बदलाव जो है वो उसे नोट डाउन कर लिया, फिर उसकी कॉपी जो है वो अमेंडेड रजिस्ट्रार रजिस्टर।
रजिस्ट्रेशन की, वो जो है सोसाइटी को दिया जाएगा और एक सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा साइन के साथ, जो कि ये एविडेंस होगा कि भाई अमेंडमेंट जो है इस सोसाइटी के इन कानून में ये अमेंडमेंट जो है इनमें बदलाव ला दिया ला दिया गया है, ठीक है। और मान लीजिए रजिस्ट्रार जो है अगर रिफ्यूज़ कर जाता है कि हमें अमेंडमेंट नहीं करने हैं, तो उसको जो है वो ऑर्डर ऑफ रिफ्यूज़ल देना पड़ेगा रीजंस के साथ कि क्यों आप अमेंडमेंट नहीं कर सकते। तो ये भी पावर जो है रजिस्ट्रार के ही पास ही है कि रजिस्ट्रार अगर उसको ठीक लग रहा है तो वो अमेंडमेंट करेगा, नहीं ठीक लग रहा है तो वो रिफ्यूज़ल ऑर्डर दे देगा रीजंस के साथ कि भाई हम नहीं कर सकते ये अमेंडमेंट, ये ये कारण है, ओके। उसके बाद है power to directly amended bylaws, ठीक है। ये तो हो गया कि सोसाइटीज़ की तरफ से प्रपोजल आया कि अमेंडमेंट कीजिए, ये ये अमेंडमेंट की ज़रूरत है वो सोसाइटी की तरफ से। लेकिन मान लीजिए रजिस्ट्रार को अगर खुद से लगता है कि भाई सोसाइटी अगर नहीं बोल रही है और रजिस्ट्रार को खुद से लगता है कि ये ये अमेंडमेंट जो है बायलाज में होने ज़रूरी हैं पब्लिक इंटरेस्ट के लिए, तो वो खुद के पास भी उसके पास पावर रहती है कि वो अमेंडमेंट जो है वो कर सकता है। क्या रहता है कि देखिए अगर कहता है कि अगर रजिस्ट्रार को ऐसा लगे कि अमेंडमेंट जो है वो बाईलाज के वो ज़रूरी हैं, तो वो क्या करेगा कि सोसाइटी जो है रिलेटेड सोसाइटी जिसके अमेंडमेंट करने हैं जिस भी सोसाइटी में, उस सोसाइटी को जो है उसको बुलाएगा और उन्हें जो है वो बोलेगा कि ये अमेंडमेंट जो है ये हमने मैं सोच रहा हूँ कि ये अमेंडमेंट जो है ये इसमें चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए वो उनको टाइम देगा कि आप जो हैं अपनी असेंबली से जो हैं जो भी सोसाइटीज़ की जो बोर्ड ऑफ मेंबर्स रहते हैं वहाँ से आप पास करवा दीजिए ये अमेंडमेंट। और मान लीजिए सोसाइटी जो है पास अगर करवा दे तो फिर तो लीगली तरीके से शांति से सब कुछ रजिस्टर हो जाएगा। लेकिन मान लीजिए कि सोसाइटी जो है रजिस्ट्रार के दिए गए टाइम के अंदर जो है वो अमेंडमेंट जो है उन्हें पास नहीं करवा सकी अपनी सोसाइटी में अपने बोर्ड ऑफ मेंबर्स की वोटिंग से, तो रजिस्ट्रार उसके बाद क्या करेगा, उसके बाद सोसाइटी को एक अपॉर्चुनिटी ज़रूर देगा कि भाई आपने क्यों नहीं एक रजिस्टर, आपने जो अमेंडमेंट जो है वक्त के अंदर अंदर क्यों नहीं करवाए। और अगर वो टाइम भी ख़त्म हो जाता है उसके बाद भी अमेंडमेंट नहीं लगते तो रजिस्ट्रार जो है वो ऐसे अमेंडमेंट जो है वो खुद से ही कर देगा और सोसाइटी को डायरेक्टली जो है वो उस अमेंडेड रजिस्ट्रेशन जो अमेंडमेंट अमेंडेड लॉज जो हैं उनकी एक कॉपी डायरेक्ट भेजेगा जिसके ऊपर उसका साइन होगा और वो चीज़ें जो हैं वो लागू हो जाएंगी, वो बाइंडिंग रहेंगी, सोसाइटी उस पर ऊपर कोई एतराज़ नहीं कर सकती है, ठीक है। तो ये जो पावर जो है ये बिल्कुल उसके पास रहती है और ये बाइंडिंग रहती है, ओके। यानी रजिस्ट्रार के पास काफ़ी पावर होती है अमेंडमेंट को करने की। सोसाइटी मान गई तो अच्छी बात है, नहीं मानी तो वो खुद ही कर लेगा, कोई इशू नहीं है, ओके। उसके बाद मान लीजिए सोसाइटी का नाम चेंज करना है तो क्या रहेगा, देखिए कोऑपरेटिव सोसाइटी का नाम जो है बिल्कुल आप कर सकते हैं, अगेन अमेंडमेंट कीजिए, नाम चेंज कर लीजिए।
ठीक है, तो अमेंडमेंट कीजिए, नाम भी बदल लीजिए, कोई इशू नहीं है। और ये नाम बदलने वाली प्रोसेस बड़ी इजी होती है, सीधा जो है प्रपोजल दिया जाएगा रजिस्ट्रार को, एंड रजिस्ट्रार क्या करेगा, जो भी प्रपोजल रहेगा उसी के हिसाब से नाम चेंज करके जो भी रजिस्टर रहेगा कोऑपरेटिव सोसाइटी का, उसमें सोसाइटी का जो नाम लिखा होगा उसको बदल कर दूसरा नाम लिखेगा और उसकी कॉपी जो है अगेन सोसाइटी के पास भेज दी जाएगी। ठीक है, और उसके पास वही अमेंडेड जो रजिस्ट्रेशन अमेंडेड नाम जो है उसका सर्टिफिकेट जो है वो दिया जाएगा उसको वापस से। ठीक है, तो ये चीज़ हालांकि कहते हैं कि नाम अगर बदल भी दो तो इससे ना ही सोसाइटी की कोई राइट्स बदलेंगे, ना ही उसकी ऑब्लिगेशन बदलेंगे, सिर्फ नाम बदलेगा, उसके अलावा सोसाइटी का कोई एसेट लाइबिलिटी कोई भी चीज़ जो है बदलने वाली नहीं है। ओके, तो सिर्फ नाम बदलेगा, नाम से जो है सोसाइटी के ऊपर कोई असर नहीं पड़ेगा। अब सवाल ये भी रहता है कि जो अमेंडमेंट होते ही लागू कब से होते हैं सोसाइटी पर, तो कहता है कि जब भी रजिस्ट्रार ने अपने रजिस्टर में जो है वो अमेंडमेंट जो है रजिस्टर जो भी अमेंडमेंट रहेंगे बदल कर अपने रजिस्टर में उसको अमेंडमेंट कर दिया, उसी दिन से जो है ये अमेंडमेंट जो है वो cooperatives societies के ऊपर लागू रहेंगे। ओके, उसके बाद अब लाइबिलिटी बदली जा सकती है क्या? बिल्कुल लाइबिलिटी भी बदली जा सकती है। इसके लिए भी आपको क्या करना है, इसके लिए जो है अगर लाइबिलिटी बदलनी है तो ये सिंपल तरीका नहीं रहता। लाइबिलिटी बदलने के लिए क्या करना पड़ता है कि जो भी सोसाइटी रहती है उसको अपनी सोसाइटी में एक रेजोल्यूशन पास करना पड़ता है। ठीक है, रेजोल्यूशन पास करना पड़ता है और उस रेजोल्यूशन के ऊपर ये कहा जाता है कि भाई हम जो हैं लाइबिलिटी जो है वो इसकी चेंज करने वाले हैं। ठीक है, लेकिन लाइबिलिटी चेंज करने से पहले जो है एक महीने का नोटिस जो है वो लगभग हर एक मेंबर को दिया जाता है और हर एक क्रेडिटर जो है उस सोसाइटी का वो दिया जाता है। यानी अगले महीने अगर लाइबिलिटी उसकी बदलने का प्रपोजल है तो एक महीने पहले ही बता दिया जाएगा, सभी मेंबर्स को बता दिया जाएगा कि हम लाइबिलिटी जो है इस सोसाइटी की बदलने की बात कर रहे हैं, बदलेंगे हम। और एक महीना मेंबर्स को भी दिया जाता है और जो भी क्रेडिटर्स रहते हैं जिसने उन सोसाइटी को पैसा दिया रहता है, लोन दिया रहता है, वो क्रेडिटर्स रहते हैं, इनको एक, एक महीने पहले ही नोटिस दिया जाता है कि हम जो हैं वो अपना लाइबिलिटी जो है वो बदलने वाले हैं। और उस एक महीने में अगर चाहें तो कोई भी ये मेंबर या क्रेडिटर जो है ये अपने शेयर्स, डिपॉजिट्स या लोन वगैरह जो है इनको विड्रॉ कर सकता है। यानी अगर, अगर उसे लग रहा है कि जो लाइबिलिटी चेंज होने वाली है उसमें उसका फ़ायदा नहीं है, तो उस एक महीने के पीरियड के अंदर वो वहाँ से उस सोसाइटी की रजिस्ट्रेशन जो है, उसकी मेंबरशिप जो है वो उसको छोड़ सकता है, उसके शेयर्स वगैरह जो भी ले रखे हैं या डिपॉजिट कोई करवा सकता रखा है या लोन वगैरह उसको कोई देना है तो वो आप वापस ले सकते हैं। ठीक है, Any member or creditor who does not exercise his option within the period specified deemed to have assented to the change. मान लीजिए उस एक महीने के पीरियड में क्रेडिटर ने भी कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया और मेंबर ने भी कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया, तो यही माना जाएगा कि वो जो है अब रजामंद हैं इस बदलाव के साथ, उन्हें इस बदलाव के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं है, और फिर जो है फर्दर उसके लिए उस बदलाव के लिए आप आगे बढ़ सकते हैं। ओके, लेकिन कहता है कि जब तक सारे मेंबर्स और क्रेडिटर्स की अगर वो एक महीने का जो पीरियड है उसको सब जो अगर कोई शिकायत करता है क्रेडिटर या मेंबर, उस सबको ध्यान में लिए बिना जो है आप इस प्रपोजल के साथ आगे नहीं जा सकते। और अगर कोई मेंबर या क्रेडिटर कोई क्लेम कर देता है, कोई भी सवाल अगर उठाता है, तो उस सवाल की क्लैरिफिकेशन जो है वो भी ज़रूरी रहती है इससे पहले कि आप इस प्रपोजल के साथ आगे बढ़ें। ठीक है, तो ये चीज़ें दो करना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद आ जाता है कि अमालगमेशन यानी दो सोसाइटीज़ को जोड़ना, ट्रांसफ़र ऑफ एसेट्स, एक सोसाइटी के एसेट जो है ट्रांसफ़र करना किसी दूसरी सोसाइटी में, या लाइबिलिटी ट्रांसफ़र करना, या फिर एक सोसाइटी को डिवाइड करके दो सोसाइटी बनाना, क्या ये चीज़ लीगल है हमारे जे एंड के की cooperatives societies Act में? तो आइए देखते हैं। तो बिल्कुल ये भी कह सकता आप एक सोसाइटी को दो सोसाइटी में तोड़ सकते हैं, दो सोसाइटियों को जोड़कर एक सोसाइटी बना सकते हैं, या फिर एक सोसाइटी के एसेट लाइबिलिटीज़ ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं दूसरी सोसाइटी में। लेकिन इसके लिए आपको दो चीज़ें करनी पड़ेंगी। सबसे पहले तो आपको एक रजिस्ट्रार का अप्रूवल चाहिए रहेगा, या रजिस्ट्रार अगर हामी भरता है तो ही आप चीज़ें कर सकते हैं, अगर रजिस्ट्रार मना करेगा तो आप चीज़ नहीं कर सकते। और दूसरा, आपको जो मेंबर रहेंगे आपके, जब आप वोटिंग करने के लिए जाएंगे, रेजोल्यूशन पास करवाना पड़ेगा, उस रेजोल्यूशन को पास करने के लिए लगभग 2/3 मेजॉरिटी आपको चाहिए होगी। तो जितने भी मेंबर उस रेजोल्यूशन को पास करने के लिए वहाँ पर वोटिंग में मौजूद रहेंगे, उसमें से 2/3 मेंबर जो हैं वो इस रेजोल्यूशन के फेवर में होने चाहिए कि हमें सोसाइटी जो है इसको या तो जोड़ना है या तोड़ना है या ट्रांसफ़र करना है। ठीक है, तो ये दो चीज़ें जो हैं ये होनी बड़ी ज़रूरी हैं, तभी जाकर जो है आप या तो अमालगमेट कर सकते हो, जोड़ सकते हो दो सोसाइटीज़ को, या तो एक सोसाइटी के टुकड़े करके दो सोसाइटीज़ बना सकते हैं, या फिर आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं अपने एसेट। ठीक है, तो डिवीजन के लिए भी यही सेम रूल रहता है। उसके बाद अगर आप अमालगमेट करना चाहते हैं, अमालगमेट के लिए भी जो है सेम रूल रहता है कि आपको 2/3 मेजॉरिटी चाहिए रेजोल्यूशन के पास करवाने के लिए, उसके बाद आपको रजिस्ट्रार का अप्रूवल चाहिए। ठीक है, तो ये है। उसके बाद मान लीजिए कोऑपरेटिव सोसाइटी ने अगर रेजोल्यूशन पास कर लिया कि भाई 2/3 मेजॉरिटी से भी रेजोल्यूशन पास हो गया, ओके हमें जो है ये अमलगमेट करना है या डिवीजन करनी है, ट्रांसफ़र करनी है। उसके बाद कहता है कि एक महीने का नोटिस जो है, अगेन यहाँ पर भी सेम चीज़ कि एक महीने का नोटिस जो है वो आप मेंबर्स को देंगे एंड क्रेडिटर्स को रहेंगे देंगे, एंड सेम वही चीज़ रहेगी कि एक महीने के अंदर अगर उनमें से कोई भी अपने शेयर्स वगैरह विड्रॉ करना चाहता है तो वो कर सकता है। एंड अगेन फिर से वही रहेगा कि अगर एक महीने में अगर ये अपना ऑप्शन जो है इसको इसके ऊपर कोई एक्ट नहीं करते हैं मेंबर या क्रेडिटर्स, तो यही माना जाएगा कि ये जो जो है इससे वो राज़ी हैं और फिर उसके बाद इसे आगे जो है फर्दर कर दिया जाएगा पास। ओके, उसके बाद रेजोल्यूशन, अगेन रेजोल्यूशन के लिए पास, रेजोल्यूशन में एक महीने के बाद वही बात है कि जितने भी अगर मेंबर्स या क्रेडिटर कोई क्वेश्चन रेज करते हैं, कोई इशू रेज करते हैं, तो उसको पूरा किए बिना जो है वो आप उस महीने, एक महीने के पीरियड के अंदर कोई भी अगर प्रॉब्लम आती है, कोई भी क्रेडिटर या मेंबर कुछ करता है, तो वो चीज़ें सब आपको क्लैरिफाई करनी है, तभी जाकर जो है वो आप आगे फर्दर बढ़ सकते हैं। ओके, उसके बाद कहता है कि कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ रजिस्टर्ड तो होगी ये, लेकिन कैंसिल भी हो सकती हैं। अब कैंसिल कैसे होंगी कि मान लीजिए कि एक कोऑपरेटिव सोसाइटी ने अपने सारा एसेट और लाइबिलिटी जो है किसी और कोऑपरेटिव सोसाइटी के ऊपर ट्रांसफ़र कर दिया गया, तो जो पुरानी कोऑपरेटिव सोसाइटी थी वो तो एग्जिस्टेंस में ही नहीं रही, उसके कोई शेयर्स ही नहीं है, उसके कोई लाइबिलिटी नहीं है, तो उसकी जो रजिस्ट्रेशन है वो कैंसिल हो जाएगी। और दूसरा और अगेन कहता है कि मान लीजिए अमलगमेट होगी, दो सोसाइटियाँ जुड़कर नई सोसाइटी बन गई, उसमें क्या होगा, जो पुरानी दो सोसाइटियाँ जो हैं वो अब एग्जिस्टेंस में नहीं है, उनकी रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दी जाएगी और नई सोसाइटी जो बनेगी दोनों को जोड़कर उसकी अलग से रजिस्ट्रेशन हो जाएगी, तो पुरानी दो सोसाइटीज़ जो हैं वो अगेन कैंसिल हो जाएंगी। उसके बाद मान लीजिए कि दो सोसाइटीज़ जो हैं, एक सोसाइटीज़ जो हैं उसे डिवाइड कर दिया जा रहा है अगर दो सोसाइटीज़ में, तो अगेन जो पुरानी सोसाइटी थी वो एग्जिस्टेंस में नहीं है, उसकी रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाएगी, जो नई दो सोसाइटियाँ बनेंगी उनको अलग-अलग रजिस्ट्रेशन करवानी पड़ेगी, तो इस केसेस में रजिस्ट्रेशन जो है वो कैंसिल भी हो सकती है, ठीक है। और उसके बाद मान लीजिए कि सोसाइटी में, सोसाइटी ने ये नहीं कहा कि हमें अमेलगमेट करना है या रीऑर्गेनाइज करवाना है हमारी सोसाइटीज़ को, रजिस्ट्रार को लगता है कि इन सोसाइटीज़ को तोड़ना मरोड़ना की मरोड़ने की ज़रूरत है, तो वो जो है पब्लिक इंटरेस्ट में रजिस्ट्रार खुद से भी जो है इन दो सोसाइटीज़ जो हैं इनको या तो अमेलगमेट कर सकता है और या तो इनको अमेलगमेट करके या तो डिवाइड कर सकता है, ठीक है। लेकिन इसके लिए कोई रेजोल्यूशन वगैरह की ज़रूरत नहीं रहेगी, इनको सिर्फ जो है सोसाइटी के मेंबर्स जो हैं, जो फेडरल बॉडी रहेगी सोसाइटीज़ की, उसके साथ कंसल्ट करना है, जो फाइनेंसिंग एजेंसी रहेगी उसके साथ कंसल्ट करना है। लेकिन ऐसा नहीं है कि कोई वो मना कर देंगे तो रजिस्ट्रार आगे नहीं बढ़ेगा। रजिस्ट्रार की पावर जो है वो सुप्रीम है, रजिस्ट्रार बात करेगा उनसे, अगर वो मान रहे हैं तब भी ठीक, नहीं भी मान रहे हैं तो रजिस्ट्रार को अगर लग रहा है कि सोसाइटी को डिवाइड करना चाहिए या दो सोसाइटीज़ को जोड़ना चाहिए तो वो बिल्कुल जा सकता है, बस कंसल्टेशन जो है वो ज़रूरी रहती है इन सब के साथ, ओके। उसके बाद कहते हैं कि अगर ये सब एग्रीकल्चर सोसाइटीज़ के ऊपर बात हो रही है कि एग्रीकल्चर सोसाइटीज़ हैं ओके है, ये सब कुछ चलेगा, लेकिन अगर नॉन एग्रीकल्चर सोसाइटीज़ को आप तोड़ने या मरोड़ने की बात कर रहे हैं तो इसके लिए आपको गवर्नमेंट जो है उसकी परमिशन चाहिए होगी, रजिस्ट्रार को, सोसाइटी को भी, और इसके लिए गवर्नमेंट को भी स्टेट लेजिस्लेचर में बिल पास करवाना पड़ेगा, उसके बाद ही जो है नॉन एग्रीकल्चर सोसाइटीज़ की आप डिवीजन या अमेलगमेशन कर सकते हैं, अदरवाइज़ उसके बिना आप नॉन एग्रीकल्चर सोसाइटीज़ की अमेलगमेट नहीं कर सकते, ठीक है। और दूसरा कहते हैं कि रजिस्ट्रार की जो पावर है अमेलगमेशन में, डिवीजन वगैरह में, ये इसके ऊपर कोई और काम नहीं कर सकता। और जो रजिस्ट्रेशन या दूसरी दूसरी तीसरी जो पावर है रजिस्ट्रार की, उसकी जगह रजिस्ट्रार कोई और बंदा जो है अपनी जगह अपॉइंट कर सकता है और वो रजिस्ट्रार की पावर जो है ना एक्सरसाइज करवा सकता है। लेकिन जो अमलगमेशन या डिवीजन वाली जो पावर है इसके ऊपर सिर्फ रजिस्ट्रार की पावर है और सिर्फ रजिस्ट्रार खुद ही जो है ये चीज़ करवा सकता है, किसी और को अपनी पावर जो है वो इस मामले में वो ट्रांसफ़र नहीं कर सकता, ठीक है। और उसके बाद अगर कह रहे हैं कि कोऑपरेटिव बैंक्स को अगर अमलगमेट या डिवाइड करने की बात हो रही है तो उसमें रजिस्ट्रार की अकेली पावर नहीं रहने वाली, ना ही सोसाइटी की अकेली पावर रहने वाली है। उसमें फिर आपको रिज़र्व बैंक की जो है परमिशन की ज़रूरत रहेगी। रिज़र्व बैंक जो है अगर प्रायर सैंक्शन नहीं देता है कोऑपरेटिव बैंक्स को अमलगमेट करने की या डिवाइड करने की, तो आप कोऑपरेटिव बैंक को कुछ भी नहीं कर सकते, ओके। तो ये चैप्टर टू था। चैप्टर टू में काफ़ी जो है ज़रूरी चीज़ें जो हैं वो हमने पढ़ी हैं। अब चैप्टर थ्री जो है उसमें हम पढ़ेंगे कि मेंबर्स cooperatives societies के कौन रहेंगे और उनके क्या राइट्स और क्या लाइबिलिटीज़ जो हैं वो रहेंगी, ओके। तो देखिए सबसे पहले तो एम मेंबर्स में ये काफ़ी सारी चीज़ें हैं, आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी आप एक नज़र देख सकते हैं कि जो Jammu कश्मीर कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के अंदर जितने भी कॉन्ट्रैक्ट लोग आते हैं वो मेंबर बन सकते हैं cooperatives societies के। और जो हमारी अरेस्ट फाइल स्टेट थी जम्मू कश्मीर के, उससे जो परमानेंट रेजिडेंट थे वो बन सकते हैं इसके मेंबर इसके मेंबर, या फिर कोई भी दूसरी कोऑपरेटिव सोसाइटी जो कि इस एक्ट के अंदर रजिस्टर है वो किसी भी cooperatives societies का मेंबर बन सकती है। और अगेन जो जम्मू कश्मीर के जो सोसाइटीज़ रजिस्ट्रेशन एक्ट है 1998 का, उसके अंदर जो भी सोसाइटीज़ रजिस्टर्ड हैं वो भी जो हैं cooperatives societies के मेंबर बन सकती हैं, ठीक है। और मान लीजिए कि when a person is refuse to admission as a member, तो मान लीजिए कोई मेंबर अप्लाई कर रहा है किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी में रजिस्ट्रेशन के लिए, मेंबरशिप के लिए सॉरी, तो अगर उसको मना किया जाता है तो उसको बताया जाएगा कि भाई आपको मना क्यों किया जाता है, उसको रिफ्यूजिंग डिसीजन जो है वो बताया जाएगा, साथ में रीज़न भी बताया जाएगा कि आपको क्यों आखिर जो है वो रिफ्यूज़ किया जा रहा है। और पंद्रह दिन के अंदर अंदर जब भी वो मेंबरशिप की एप्लीकेशन दे रहा है कि मुझे इस सोसाइटी का मेंबर बनना है, और अगर आ, उस एप्लीकेशन के पंद्रह दिन के अंदर ही जो है उसको बताया जाना चाहिए कि आपको जो है क्यों इस सोसाइटी की मेंबरशिप नहीं मिल सकती, तो इसके साथ जो है उसको पूरा डिसीजन और रीज़न जो है पंद्रह दिन के अंदर बताना है, okay. No individual shall be admitted as member of central societies unless such society has been exempted by registrar in this behalf, ठीक है। तो जो है कोई इंडिविजुअल जो है एपेक्स सोसाइटीज़ का मेंबर या सेंट्रल सोसाइटीज़ जो हैं उनका मेंबर कोई इंडिविजुअल नहीं बन सकता, उसके लिए सेंट्रल सोसाइटीज़ का मेंबर जो है वो प्राइमरी सोसाइटीज़ ही रहती हैं। तो इंडिविजुअल जो है वो सेंट्रल सोसाइटीज़ का मेंबर नहीं रह सकता और एपेक्स सोसाइटीज़ का मेंबर भी नहीं रह सकता, ठीक है।
तो इंडिविजुअल को अगर मेंबरशिप लेनी है तो आप भैया सीधा प्राइमरी सोसाइटीज़ के पास ही जाइए, ठीक है। Every person eligible for admission as member of cooperative society shall be deemed to have been admitted as member of societies from the date of receipt of application for such uh, admission in the office of that society, ठीक है। तो जो भी मेंबर बनना चाहता है, जो भी एलिजिबल है मेंबर, वो जब भी एप्लीकेशन देगा अपने रजिस्ट्रेशन के लिए, उस टाइम से ही वो उस मेंबर, उस सोसाइटी का मेंबर जो है वो बन जाएगा, ठीक है। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। उसके बाद नॉमिनल मेंबर और एसोसिएट मेंबर का एक कंसेप्ट रहता है कि एक तो आप हो गए फंक्शनल मेंबर हो गए, आप सोसाइटी के सारे कामकाज में आप काम कर रहे हैं वो अलग से हो गए। एक होते हैं नॉमिनल या एसोसिएट मेंबर भी जिन्हें कहा जाता है। देखिए नॉमिनल और एसोसिएट मेंबर वो होते हैं जिनको शेयर्स वगैरह नहीं दिए जाते, ठीक है। आप आइए काम कीजिए, सब कुछ आपको मेंबर जैसी प्रिविलेज मिलेंगी, मेंबर जैसे राइट मिलेंगे और आपकी लाइबिलिटी भी बिल्कुल मेंबर मेंबर की जैसे ही रहेगी, लेकिन आप शेयर होल्डर उसके नहीं रहेंगे सोसाइटी के और आपको वोटिंग राइट भी उस सोसाइटी का नहीं मिलेगा। तो ये होते हैं नॉमिनल मेंबर, ठीक है। उसके बाद कहते हैं कि मेंबर आप तब तक नहीं बन सकते जब तक जो भी सोसाइटी में अगर मेंबरशिप आप लेना चाहते हैं तो आपको वहाँ पर मेंबरशिप फ़ी जो है वो देनी पड़ती है। तो मेंबरशिप फ़ी जो है यानी पेमेंट जो है, जब तक आप उस मेंबरशिप फ़ी की पेमेंट नहीं कर देते सोसाइटी को, तब तक आप उस सोसाइटी के मेंबर जो हैं वो लीगल तौर पर नहीं बन सकते, ठीक है। उसके बाद वोट की बात करें तो आपको पता ही है वन वोट रहता है, हर मेंबर के लिए एक ही वोट रहता है। और मान लीजिए कोई भी डिसीज़न लेना है और उसमें वोट जो है वो बराबर बराबर आ गए हैं, हाँ को भी और ना को भी बराबर बराबर वोट पा गए हैं, तो फिर उस केस में डेडलॉक को तोड़ने की बात आती है तो वो चेयरमैन जो रहता है सोसाइटी का, उसके पास पावर रहती है कि आप डेडलॉक तोड़िए और अपना वोट कास्ट कीजिए फाइनल। और ठीक है, तो पहले चेयरमैन जो है वो वोट नहीं करेगा। जैसे कि हमारे लोकसभा और राज्यसभा की जब जॉइंट सेशन की बात आती है तो हमारे स्पीकर के पास जो है पहले वोटिंग राइट नहीं रहता, और अगर डेडलॉक हो आ जाता है तो फिर स्पीकर वोट करता है। इसी तरह चेयरमैन जो है सोसाइटी का वो भी पहले वोट नहीं करता, अगर डेडलॉक आ जाए तो फिर चेयरमैन जो है फाइनल वोट करके उस डिसीज़न को आर या पार करता है। उसके बाद नॉमिनल मेंबर जो है उनको वोटिंग राइट नहीं रहता, जैसा कि मैंने आपको बताया। और अगर किसी सोसाइटी की मेंबर कोई गवर्नमेंट है वहाँ की स्टेट गवर्नमेंट, तो उसमें गवर्नमेंट जो है वो एक नॉमिनेट करती है मेंबर अपनी तरफ से, और उस मेंबर को जो है वो भी एक वोट जो है उसका अधिकार रहता है, ओके। उसके बाद वोटिंग की क्या क्या प्रक्रिया रहती है, तो कोई भी देखिए हर एक मेंबर जो है वो अपना अपना वोट डालेगा, कोई भी किसी की प्रॉक्सी नहीं करेगा, ठीक है। मैं किसी और का वोट नहीं डाल सकता, आप मेरा वोट नहीं डाल सकते अगर हम किसी भी सोसाइटी के मेंबर हैं, ठीक है। उसके बाद मान लीजिए कि कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी जो है वो किसी दूसरी कोऑपरेटिव सोसाइटी के मेंबर है, तो वो पूरी कोऑपरेटिव सोसाइटी अपनी तरफ से कोई एक मेंबर जो है उसे ऑथराइज़ करेगी कि आप उस दूसरी कोऑपरेटिव societies की अगर कोई भी डिसीजन वगैरह जहाँ पे वोटिंग करनी है तो आप जाकर वोटिंग कीजिए, और वो वही एक इंसान जो है वो वोट डाल सकता है उस सोसाइटी के बिहाफ में दूसरी सोसाइटी के अफेयर्स में, ठीक है। उसके बाद cooperatives societies में जो शेयर होल्डिंग है उस पर भी रिस्ट्रिक्शन रहती है, ठीक है। कोई भी अगर नॉन मेंबर है, ठीक है, no member other than the government of cooperative societies, ठीक है, गवर्नमेंट के अलावा गवर्नमेंट के पास राइट है कि आपको जितने शेयर रखने हैं किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी के आप रखिए। उसके अलावा जो बाकी मेंबर्स रहते हैं उनके शेयर होल्डिंग पर बिल्कुल यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन लगाई गई है, और किसी भी अगर कोई भी दूसरा मेंबर है गवर्नमेंट के अलावा तो वो वन फिफ्टीथ पार्ट जो है, यानी टोटल कैपिटल जितनी भी है शेयर कैपिटल, उसका वन फिफ्टियथ पार्ट जो है वही एज अ शेयर होल्ड कर सकता है, ठीक है। तो वन फिफ्टियथ पार्ट जो है टोटल शेयर होल्डिंग का वो कोई भी मेंबर होल्ड कर सकता है गवर्नमेंट के सिवाय। गवर्नमेंट जो है वो चाहे तो जितना मर्जी होल्ड कर सकती है। उसके बाद मान लीजिए कि उसने कोई शेयर्स ले रखे हैं, कोई कैपिटल इन्वेस्ट की है, उसके ऊपर इंटरेस्ट जो है किसी भी मेंबर को गवर्नमेंट के सिवाय किसी भी मेंबर को इंटरेस्ट जो है वो एक हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं मिलेगा। और अगर वो मेंबर जो है वो इंडिविजुअल ना होकर कोई फाइनेंसिंग बैंक है तो उसको जो इंटरेस्ट मिलेगा वो पाँच हज़ार से ऊपर नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें जो हैं शेयर होल्डिंग पर और इंटरेस्ट पर ये चीज़ें जो हैं काफ़ी रिस्ट्रिक्शन हैं। उसके बाद मान लीजिए कि किसी मेंबर के पास या किसी भी फर्म के पास जो है cooperatives societies के शेयर हैं, तो क्या वो उसको ट्रांसफ़र कर सकता है कि नहीं? तो यस, बिल्कुल ट्रांसफ़र कर सकता है, लेकिन कंडीशंस जो हैं ट्रांसफ़र की क्या हैं कि सबसे पहले तो वो मेंबर कम से कम एक साल तक उस सोसाइटी का मिनिमम मेंबर रहना चाहिए। यानी अगर आपने नई नई सोसाइटी ज्वाइन की है, अभी आपको एक साल नहीं हुआ है कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी ज्वाइन की है, तो आप अपने शेयर्स जो हैं वो किसी को ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। एक साल के बाद आप ज़रूर कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर आपको ट्रांसफ़र करने ही है तो आपको उसी सोसाइटी के किसी दूसरे मेंबर को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, यानी कोई नॉन मेंबर है अगर सोसाइटी का, जो सोसाइटी का मेंबर नहीं है, तो आप उसको एक साल के बाद क्या दस साल के बाद भी आप उसको ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, ठीक है। और उसके बाद अगर आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो जो कमेटी रहती है आपकी सोसाइटी की, जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स रहते हैं, उनका अप्रूवल आपको मिलना चाहिए, तभी जाकर जो है आप शेयर्स ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ठीक है। और मान लीजिए कहते हैं कि अगर किसी डेथ, किसी मेंबर की डेथ हो जाती है तो उसके शेयर्स का क्या रहता है, तो सबसे पहले तो जो भी मेंबरशिप करता है मेंबर, वो अपना एक नॉमिनेशन जो है वो रखता है, नॉमिनी रखता है कि अगर मेरी डेथ हो जाए तो उसके बाद वो नॉमिनी जो रहेगा मेरा वो शेयर होल्डर रहेगा। तो मान लीजिए नॉमिनी है तो उसको शेयर्स दे दिए जाएंगे उसके जिसकी भी डेथ होगी, और अगर नहीं भी है, ठीक है, कोई भी नॉमिनी अगर उसने नॉमिनेट नहीं कर सका है तो लीगल हायर जो रहेगा उसका, ठीक है, यानी कानूनी तौर पर एक फैमिली मेम्बर जो है उसका वो जो है उसका फिर शेयर होल्डर बन जाएगा। ओके, उसके बाद cooperative society with limited liability society shall transfer the share of the interest to deceased member to such nominee on the application within one month. ठीक है, मान लीजिए कि डिसीज कोई मेंबर जो है वो मर जाता है और उसके शेयर जो है वो नॉमिनी को ट्रांसफ़र करने हैं या लीगल हेयर को ट्रांसफ़र करने हैं, तो उसके शेयर्स जो हैं वो उसके मरने के बिल्कुल एक महीने के बाद जो हैं वो उसके नॉमिनी या फिर उसके जो भी लीगल हायर रहेंगे उनको एक महीने के अंदर उसके शेयर्स जो हैं वो डिसीज मेंबर के वो ट्रांसफ़र कर देने चाहिए अकॉर्डिंग टू रूल। और उसके बाद शेयर्स के अलावा भी काफ़ी सारा पैसा रहता है, तो वो जो बाकी दूसरी पेमेंट वगैरह रहती है उसको भी आपको विद इन सिक्स मंथ जो है आपको उस डिसीज मेंबर के नॉमिनी वगैरह या जो भी लीगल हायर रहेंगे उनको दे देना है। तो एक महीने के अंदर आपको शेयर्स ट्रांसफ़र कर देने हैं और छः महीने के अंदर बाकी अगर बचा कुचा पैसा है उसका कोई इंटरेस्ट पेमेंट वगैरह जो आपको देनी है उस मेंबर को वो आप दे सकते हैं। ठीक है, लाइबिलिटी मान लीजिए कोई मर गया है, अब उसकी लाइबिलिटी भी बचती है तो लाइबिलिटी उसकी एक साल तक रहेगी। ठीक है, यानी उसकी डेथ के बाद एक साल तक अगर कंपनी डिसॉल्व हो जाती है तो लाइबिलिटी उसकी भी रहेगी डिसीज मेंबर की, या उसकी जगह जो अब नॉमिनी है या लीगल हायर है उसकी रहेगी। एक साल अगर हो जाता है और एक साल में कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं आती, उसके बाद फिर उसकी लाइबिलिटी ख़त्म हो जाती है और जो भी नॉमिनी या लीगल हेयर रहता है तो वो उसके शेयर्स के साथ अब कुछ भी कर सकता है, उसके ऊपर उसकी पूरा कंट्रोल रहता है। ठीक है, चैप्टर थ्री था ये। चैप्टर फोर जो है वो है मैनेजमेंट ऑफ cooperatives societies की cooperatives societies कैसे चलती हैं, उनको मैनेजमेंट जो है वो कौन करता है और कैसे करता है। ठीक है, तो मैनेजमेंट के लिए देखिए सबसे पहले फाइनल अथॉरिटी की बात करते हैं कि सबसे बड़ी अथॉरिटी जो है सोसाइटी में कौन सी रहती है, तो बिल्कुल जनरल बॉडी जो है, यानी सारे मेंबर्स की जनरल बॉडी जो है वो ही फाइनल अथॉरिटी रहती है, क्योंकि हर डिसीजन को वही वोट करके जो है वो डिसाइड करते हैं। लेकिन डिसाइड करने के लिए अगेन एक कमेटी ज़रूर बनाई जाती है इनके अंदर से, और वो कमेटी ही जो है वो बैठकर वोटिंग वगैरह करवाती है। लेकिन सबसे बड़ी अथॉरिटी जो है वो जनरल बॉडी ही रहती है। ठीक है, उसके बाद बाई लॉज जो रहते हैं कोऑपरेटिव सोसाइटी के, वो उसका कॉन्स्टिट्यूशन रहते हैं, हमने पढ़ा हुआ है। एंड then annual meeting की बात आती है। देखिए एनुअल जनरल मीटिंग यानी हर साल में जो है cooperatives societies जो हैं वो एक बार ज़रूर मिलती हैं, और उस एक मीटिंग में जो है अपने जो प्रोग्राम्स हैं उनका अप्रूवल कैसे करवाना है ये चीज़ें डिस्कस की जाती हैं। आने वाले टाइम में अगर कोई इलेक्शन है उनकी बात की जाती है, ऑडिट रिपोर्ट इस साल की क्या रही, एनुअल रिपोर्ट क्या रही, ये डिस्कस किए जाते हैं, नेट प्रॉफिट क्या रही पिछले साल की वो डिस्कस किया जाता है, और जो भी दूसरा तीसरा मैटर रहता है ये सारी चीज़ें जो है इस आ, साल में एक बार एटलीस्ट होने वाली मीटिंग में ज़रूर डिस्कस की जाती हैं। उसके बाद मान लीजिए एनुअल जनरल मीटिंग तो होती ही होती है, उसके बाद एक स्पेशल मीटिंग की अगर ज़रूरत पड़ जाए, स्पेशल मीटिंग की ज़रूरत क्यों पड़ती है कि मान लीजिए रजिस्ट्रार ने कहा सोसाइटीज़ को कि कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक है मीटिंग अरेंज करवाइए, या फिर किसी मेंबर को अगर ज़रूरी कोई टॉपिक डिस्कस करना है तो वो जो है सेक्रेटरी से आपने कह सकते हैं कि भैया मीटिंग अरेंज करवाइए। तो जब भी कोई भी मेंबर या रजिस्ट्रार जो है ये रिक्वेस्ट करता है किसी स्पेशल सेशन के लिए, तो उस रिक्वेस्ट के एक महीने के अंदर अंदर जो है एटलीस्ट जो है कमेटी को ये स्पेशल जनरल मीटिंग जो है इसको अरेंज करवाना पड़ता है, और जो भी मुद्दा रजिस्ट्रार या मेंबर के द्वारा बताया जाता है डिस्कस करने के लिए उसको फिर डिस्कस किया जाता है। ओके, उसके बाद election and nomination of member of committee. Committee जो बनती है उसके इलेक्शन कैसे होते हैं एंड नॉमिनेशन वगैरह भी अगर है तो क्या है, ठीक है। अब कहते हैं कि मेंबर जो रहते हैं कमेटी के वो इलेक्टेड रहते हैं, जो जनरल बॉडी सारे मेंबर रहते हैं वो वोट करते हैं और कमेटी जो है उसको उसके मेंबर जो हैं उन्हें इलेक्ट करते हैं। उसके बाद एक ये चीज़ आती है कि कमेटी का वो मेंबर नहीं रह सकता अगर वो सोसाइटी में कोई शेयर होल्डर नहीं है, यानी शेयर होल्डिंग नहीं है अगर किसी मेंबर की, तो वो इस कमेटी का मेंबर जो है वो नहीं रह सकता, वो इस कमेटी के मेंबर के इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता। तो अगर आपको कमेटी का मेंबर बनना है किसी भी सोसाइटी का, तो एटलीस्ट आप उस सोसाइटी के शेयर होल्डर होने ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद ये कमेटी जो बनती है ये तीन साल तक काम करती है, ठीक है, तीन जो रहता है और तीन साल ख़त्म होने के नाइन्टी डेज़ के पहले ही, यानी तीन साल जब ख़त्म होने वाले हैं उसके तीन महीने के पहले ही जो है इस कमेटी को क्या करना पड़ता है, फर्दर जो है नेक्स्ट कमेटी के इलेक्शन करवाने पड़ते हैं, ताकि जब भी इनका टेन्योर ख़त्म हो तो एक नई कमेटी इनको ऑलरेडी बनी बनाई मिले, तब जो है वो कोई चीज़ प्रॉब्लम उस वक्त ना आ सके। तो नई कमेटी पहले से रेडी रखी है इलेक्ट करके नब्बे दिन के अंदर अंदर ही, ओके। उसके बाद मान लीजिए कि अगर ये कमेटी का टेन्योर ख़त्म हो गया और दूसरी कोई कमेटी जो है वो नहीं इलेक्ट हो पाई, तो उस केस में क्या होगा, रजिस्ट्रार जो है वो एक एडमिनिस्ट्रेटर जो है यानी कोई भी सिविल सर्वेंट वगैरह होगा तो वो अपॉइंट करेगा और वो छः महीने तक फिर क्या करेगा कि उस सोसाइटी की वर्किंग देखेगा और छः महीने के अंदर अंदर फिर उसके इलेक्शन भी करवाए जाएंगे, वो जिम्मेदारी रहेगी एडमिनिस्ट्रेटर की, ओके। उसके बाद कहते हैं कि अगर जिस सोसाइटी में गवर्नमेंट की शेयर होल्डिंग भी है तो वहाँ पर गवर्नमेंट जो है वो कमेटी में अपने मेंबर भी नॉमिनेट करेगी, गवर्नमेंट ऐसे तो नहीं करेगी। तो गवर्नमेंट को क्या पावर रहती है कि गवर्नमेंट का अगर शेयर होल्डिंग करती है किसी को सोसाइटी में तो वो मैक्सिमम या तो तीन तीन मेंबर्स जो हैं उनको कमेटी में नॉमिनेट कर सकती है, या फिर वन थर्ड, ठीक है, या तो वन थर्ड मेंबर कमेटी के जितने भी टोटल मेंबर हैं उसके वन थर्ड अपॉइंट नॉमिनेट कर सकती है, या तो टोटल तीन मेंबर जो है वो नॉमिनेट कर सकती है। इनमें से जो भी कम होंगे उतने मेंबर जो है नॉमिनेट करने की पावर गवर्नमेंट को रहती है अगर गवर्नमेंट किसी भी सोसाइटी की शेयर होल्डर है, ठीक है। उसके बाद उस कमेटी में जो है दो सीट्स जो हैं वो शेड्यूल कास्ट या दूसरे बैकवर्ड क्लासेस के लिए रिजर्व रखनी है और एक सीट जो है वो वुमेन के लिए जो है वो भी रिजर्व रखनी ज़रूरी है, ठीक है। अगर इस जाति के, इस कैटेगरी के, इस कम्युनिटी के बंदे जो हैं उस कम्युनिटी में मौजूद हैं मेंबर, एज अ मेंबर, तो इन दो सीट्स एसटी के लिए and one seat for women reserve रखनी है, ठीक है। उसके बाद मान लीजिए कि सुपरसीड करना है कमेटी को, यानी एक कमेटी को हटाकर दूसरी कमेटी को रखना है, तो रजिस्ट्रार ये कर सकता है, ठीक है। तो इसके लिए क्या है कि अगर रजिस्ट्रार को लगता है कि कोई कमेटी जो है वो फॉल्ट कर रही है और और अपनी ड्यूटीज़ जो हैं उसको निभा नहीं पा रही है, उसको निगलेक्ट कर रही है, तो रजिस्ट्रार जो है कमेटी को सात दिन का नोटिस देगा। उस सोसाइटी की कमेटी जो है उसको सात दिन का नोटिस देगा कि आपकी सोसाइटी जो है उसमें कमेटी जो है ये काम नहीं कर रही है, फॉल्ट कर रही है, और सात दिन के अंदर उनसे एक्सप्लेनेशन मांगेगा। और सात दिन की एक्सप्लेनेशन के बाद अगर वो सेटिस्फाइड नहीं होता है तो वो उस कमेटी को जो है रिमूव करेगा और उसकी जगह जो है अपनी तरफ से एक या एक से ज़्यादा एडमिनिस्ट्रेटर जो है वो बिठाएगा उस सोसाइटी के मैनेजमेंट के लिए। लेकिन जैसा कि मैंने पहले भी बताया, ये एडमिनिस्ट्रेटर जो है ये छः महीने से ज़्यादा से ज़्यादा के पीरियड के लिए वहाँ पर नहीं रह सकता और छः महीने के अंदर अंदर जो है इसको नई कमेटी जो है उसके इलेक्शन करवा के नई कमेटी जो है वहाँ पर बिठानी पड़ेगी और एडमिनिस्ट्रेटर पर पूरा कंट्रोल जो है वो रजिस्ट्रार का रहता है, ठीक है। तो जैसा कि मैंने बताया कि रजिस्टर एडमिनिस्ट्रेटर जो है वो अपनी टर्म छः महीने की ख़त्म होने से पहले पहले नई कमेटी के इलेक्शन करवा के नई कमेटी बना देता है, ठीक है। उसके बाद आप मान लीजिए कि कोई कोऑपरेटिव बैंक है, तो कोऑपरेटिव बैंक वगैरह अगर कोई डिफ़ॉल्ट करता है, उसकी कमेटी वगैरह में कुछ बदलाव करने हैं, तो तब रजिस्ट्रार जो है डायरेक्ट बदलाव ऐसे नहीं कर सकता। उसके लिए उसको रिज़र्व बैंक या फिर नाबार्ड की परमिशन की ज़रूरत पड़ती है, उसके बाद ही कोई कोऑपरेटिव बैंक की कमेटी पर वो एक्शन ले सकता है, ठीक है। और यहाँ पर अगर कोऑपरेटिव बैंक में अगर कोई एडमिनिस्ट्रेटर जो है उसको अपॉइंट करना है तो उसकी टर्म जो है वो एक साल तक रहती है। तो नॉर्मल सोसाइटीज़ में छः महीने तक रहती है टर्म एडमिनिस्ट्रेटर की, और यहाँ पर जो है एडमिनिस्ट्रेटर को जो एडमिनिस्ट्रेटर की टर्म जो है वो एक साल तक रहती है, ठीक है। तो ये दो बदलाव हैं। उसके बाद एक सोसाइटी जो है उसके रिकॉर्ड्स वगैरह होते हैं सारे, उनके कस्टोडियन कौन रहता है, तो अकाउंटेंट हो गए या पेड सेक्रेटरी हो गए, स्टोर कीपर हो गए, कैशियर, सेल्समैन, ये सारे जो हैं ये कस्टोडियन रहते हैं। इनके पास जो सोसाइटी की सारी रिकॉर्ड, स्टॉक्स और सारी जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स हैं वो इनके पास रहते हैं, ठीक है। और मान लीजिए कि कल कोई सोसाइटी डिफ़ॉल्ट कर देती है और वो रिकॉर्ड जो है वो ऐसे ही कोई हासिल नहीं कर सकता, उसके लिए जो है executive magistrate first class at least, मतलब एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट जो कि फर्स्ट क्लास का है वही ऑर्डर इशू करेगा और उसके बाद ही जो है वो रिकॉर्ड्स वगैरह उस सोसाइटी के सीज़ किए जा सकते हैं। यानी इस रैंक से नीचे का अगर कोई जुडिशियल मेंबर सीज़ करने की बात करेगा किसी सोसाइटी के डॉक्यूमेंट को तो वो नहीं कर सकेगा, ठीक है। और फिर इस एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास की अगर कोई सीज़ करने की एप्लीकेशन या कोई नोटिस जारी होता है तो उसके बाद जो है वो भी इंस्पेक्टर से नीचे के रैंक का वो इंसान जो है वो सीज़ नहीं कर सकता किसी सोसाइटी के डॉक्यूमेंट। तो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास का इशू करेगा ऑर्डर कि आप जाइए इंस्पेक्टर को, एटलीस्ट इंस्पेक्टर रैंक या उससे ऊपर किसी पोस्ट में पुलिस वाले को कहेगा कि आप इस कोऑपरेटिव सोसाइटी के रिकॉर्ड सीज़ कर दीजिए कि इस सोसाइटी ने डिफ़ॉल्ट किया है, और फिर जो है वो फर्दर जो है उस सोसाइटी के रिकॉर्ड्स वगैरह को लेकर अगेन उसकी वाइंडिंग अप करेगा। उस सोसाइटी के जितने भी एसेट्स वगैरह हैं उनको बेचा जाएगा और उसके पैसे जितने भी बनेंगे वो फिर उसके क्रेडिटर्स वगैरह को दिए जाएंगे, ठीक है। उसके बाद चौथे फिफ्थ है फिफ्थ है प्रिविलेजेस ऑफ cooperatives societies. इसमें भी आपको कुछ इंपॉर्टेंट नहीं मिलेगा। अगर आप नीचे आएंगे चैप्टर फाइव प्रिविलेजेस में, इसमें भी कुछ एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है, ठीक है। इसमें जो है कुछ प्रिविलेजेस ये हैं कि जैसे कि जो सोसाइटीज़ हैं उनको स्टैम्प ड्यूटीज़ चार्जेस नहीं देने पड़ते गवर्नमेंट को, ये उनको माफ़ रहते हैं। उसके बाद रजिस्ट्रेशन की एक फ़ी जो हो रहती है वो रजिस्ट्रेशन की फ़ी भी इन cooperatives societies के लिए माफ़ रहती है। बाकी कोई चीज़ रजिस्टर होगी उसको फ़ी देनी पड़ेगी रजिस्ट्रेशन की, लेकिन cooperatives societies अगर इस एक्ट के अंदर रजिस्टर हो रही हैं तो उन्हें कोई भी फ़ी नहीं देनी है। उसके अलावा जो है गवर्नमेंट जो है इन cooperatives societies को लैंड रेवेन्यू जो है वो उससे एग्जाम्प्ट करता है, कोई इनकी एग्रीकल्चर इनकम पर टैक्स नहीं लगती, इनकी जो परचेज या सेल रहती है गुड की उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं लगता, इनके प्रोफेशन ट्रेड पर कोई टैक्स नहीं लगता। उसके बाद टोल टैक्स जो रहते हैं इन सोसाइटीज़ के, अगर कोई प्रोडक्ट इधर उधर बेचने के लिए कोई गाड़ी जा रही है तो टोल वगैरह जो टैक्स लेते हैं वो इनसे भी टोल नहीं लेंगे। तो ये चीज़ें जो हैं cooperatives societies को फ़ायदा रहता है कि ये चीज़ें उनको एटलीस्ट गवर्नमेंट माफ़ कर देती है। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है इस चैप्टर फाइव में, ठीक है। चैप्टर सिक्स आता है government aid to cooperative society के गवर्नमेंट की तरफ से क्या क्या जो है फ़ायदा मिलता है इन cooperatives societies को, तो ये रहता है चैप्टर सिक्स के अंदर। तो क्या गवर्नमेंट की तरफ से और मदद मिलती है? देखिए सबसे पहले तो गवर्नमेंट क्या करेगी, या तो डायरेक्ट पार्टनरशिप कर लेगी। डायरेक्ट पार्टनरशिप में क्या होगी, गवर्नमेंट डायरेक्ट जो है किसी भी सोसाइटी की, किसी भी कोऑपरेटिव सोसाइटी के शेयर जो हैं वो डायरेक्टली खरीद लेगी लिमिटेड लाइबिलिटी के साथ। तो ये चीज़ रह सकती है जिसमें गवर्नमेंट डायरेक्ट पार्टनरशिप कर सकती है। लेकिन मान लीजिए कहीं पर गवर्नमेंट ने अगर शेयर खरीद लिए हैं डायरेक्टली किसी सोसाइटी में, तो उनको जो डिविडेंड मिलेगा वो बाकी जितने भी मेंबर्स को डिविडेंड जिस रेट पर मिल रहा है, बाकी मेंबर्स के मुकाबले गवर्नमेंट को जो डिविडेंड देगी cooperatives societies उसके शेयर पर वो कम देगी। याद रखिएगा गवर्नमेंट को कम डिविडेंड दिया जाएगा और बाकी जो मेंबर रहेंगे आम मेंबर जो सोसाइटी के उनको ज़्यादा रेट पर डिविडेंड दिया जाएगा। तो ये चीज़ जो है ये ज़रूर एक याद रखने वाली चीज़ है। गवर्नमेंट के पास ऑलरेडी पैसा है भैया तो कम ही लेगी। उसके बाद या तो क्या करेगी, इनडायरेक्ट पार्टनरशिप। इनडायरेक्ट पार्टनरशिप में गवर्नमेंट जो है किसी दूसरी कोऑपरेटिव सोसाइटी को पैसा देगी और उसको कहेगी कि आप किसी दूसरी सोसाइटी के, किसी दूसरी सोसाइटी के शेयर्स खरीद लीजिए विद लिमिटेड लाइबिलिटी। यानी मैं डायरेक्टली कि मैं अगर गवर्नमेंट हूँ तो मैं डायरेक्टली किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी के मेंबर नहीं खरीद रहा, यानी मुझे अगर ए के मेंबर इनडायरेक्ट, ए के, ए कोऑपरेटिव सोसाइटी के शेयर इनडायरेक्ट खरीदने हैं तो मैं बी को पैसा दूंगा और मैं बी को कहूँगा कि भाई आप ए के शेयर्स खरीद लीजिए, पैसा मेरा लग रहा है मैं किसी के थ्रू दे रहा हूँ, तो होगी इनडायरेक्ट पार्टनरशिप, ठीक है। अब कहते हैं कि ये जो पैसा आता है इसमें आप फंड को क्रिएट कर सकते हैं, यानी जो एपेक्स सोसाइटीज़ रहती हैं, यानी जो स्टेट की सोसाइटी रहती हैं, इन्हें जो गवर्नमेंट से पैसा मिल रहा है इस पैसे के साथ ये एक फ़ंड बना सकती हैं जिसका नाम है प्रिंसिपल गवर्नमेंट फ़ंड। और इस फ़ंड का पैसा जो है ये कहाँ कहाँ यूज़ कर सकती हैं, डायरेक्टली किसी दूसरी कोऑपरेटिव सोसाइटी के शेयर्स खरीदने के लिए या फिर किसी दूसरी सोसाइटी को लोन देने के लिए, इस चीज़ के लिए और दूसरी तीसरी चीज़ों के लिए भी इस फ़ंड का पैसा यूज़ कर सकती हैं एपेक्स सोसाइटीज़। और जो सेंट्रल सोसाइटीज़ रहती हैं, जो सेंट्रल लेवल की फेडरल सोसाइटीज़, वो गवर्नमेंट के पैसे से एक फ़ंड बना सकती हैं जिसका नाम रहता है सब्सिडियरी गवर्नमेंट पार्टनरशिप फ़ंड। और इसका पैसा जो है सेम उसी वे में यूज़ किया जा सकता है कि आपको किसी और सोसाइटी में पैसा लगाना है या किसी और सोसाइटी के शेयर खरीदने हैं तो आप उसके लिए कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन कहता है कि इस प्रिंसिपल गवर्नमेंट पार्टनरशिप फ़ंड हो या फिर सब्सिडियरी गवर्नमेंट पार्टनरशिप फ़ंड हो, इसका पैसा जो है अगर आपको यूज़ करना है तो आपको गवर्नमेंट की अप्रूवल जो है राइटिंग में लेनी पड़ेगी। उसके अलावा उससे पहले जो है, यानी गवर्नमेंट आपको परमिशन देगी राइटिंग में, तभी आप इस फंड्स में से पैसा निकाल कर यूटिलाइज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसका पैसा यूटिलाइज़ नहीं कर सकते इन फंड का। और एक और चीज़ याद रखने वाली है, फैक्चुअल क्वेश्चन है कि ये जो फंड रहते हैं दोनों प्रिंसिपल गवर्नमेंट पार्टनरशिप फंड या सब्सिडरी पार्टनरशिप फंड, ये किसी भी सोसाइटी के एसेट में नहीं गिने जाते, ठीक है। तो ये सोसाइटी की एसेट नहीं रहती क्योंकि गवर्नमेंट की परमिशन के साथ जिस चीज़ को यूज़ करना है तो वो सोसाइटी की एसेट नहीं रह सकती। परमिशन है यानी वो फंड गवर्नमेंट सोसाइटी का नहीं है, तो जो चीज़ सोसाइटी की नहीं है वो सोसाइटी का एसेट जो है वो नहीं रह सकती। तो ये दोनों फंड जो हैं ये सोसाइटी का एसेट नहीं रहते, एसेट नहीं रहते, ओके। उसके बाद इसके अलावा गवर्नमेंट क्या और ऐड देती है, देखिए जैसे कि मान लीजिए डायरेक्ट लोन दे देती है कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को, उनको एडवांसेस दे देती है। उसके बाद अगर इन्होंने कहीं पर शेयर खरीद रखे हैं, कोई डिबेंचर्स खरीद रखे हैं कहीं किसी भी दूसरी जगह से, तो उसमें जो रीपेमेंट की गारंटी है वो गवर्नमेंट की तरफ से होती है। यानी जो भी इन कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को अगर कोई शेयर्स हो इनके खरीद रहा है तो कल पैसा अगर वापस ये ना भी कर पाएँ तो उसकी गारंटी जो है वो गवर्नमेंट लेती है, ठीक है। इसी तरह डिविडेंड अगर वगैरह किसी को देना है उसकी गारंटी भी गवर्नमेंट रहती लेती है इन कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ की, ठीक है। और दूसरा लोन्स वगैरह ले रखे हैं इनकी इन सोसाइटीज़ ने, तो उसकी भी रीपेमेंट की जो गारंटी है वो गवर्नमेंट लेती है, ठीक है। और उसके अलावा गवर्नमेंट जो है इनको सब्सिडीज़ भी काफ़ी जगह देती है। तो ये काफ़ी सारी जो है फ़ायदेमंद चीज़ें जो है वो रहती हैं जो कि कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को गवर्नमेंट की तरफ से जो है अवेलेबल रहती हैं, ठीक है।
उसके बाद चैप्टर सेवन है, उसमें है properties and fund of cooperative societies. तो क्या क्या फंड रहते हैं cooperatives societies के, इसके ऊपर चैप्टर सेवन में कहा गया है। उसके बाद है फंड्स, जैसे कि कहते हैं कि फ़ंड जो है वो आपको डिवाइड नहीं करना, यानी गवर्नमेंट की तरफ से अगर किसी सोसाइटी को फ़ंड मिल रहे हैं तो वो ऐसा नहीं है कि किसी को भी डिविडेंड के तौर पर या किसी को भी बोनस के तौर पर दे देगी। अगर सोसाइटी को कोई चीज़ बांटनी है, कोई पैसा बांटना है, तो सिर्फ अपने नेट प्रॉफिट जो उसका रहेगा, ग्रॉस प्रॉफिट की बात भी नहीं हो रही है, नेट प्रॉफिट जो सोसाइटी का रहेगा उसी को यूज़ करना है आपको। अगर किसी को बोनस या डिविडेंड देना है अपने मेंबर को, को किसी भी सोसाइटी के मेंबर को, तो सिर्फ नेट प्रॉफिट से देना है। बाकी कोई फंड आपको फंड, एडवांसेस, ग्रांट, सब्सिडीज़ मिल रही हैं तो वो पैसा आप डिविडेंड या बोनस के तौर पर किसी को नहीं दे सकते, ठीक है। हाँ, आप रिम्यूनरेशन दे सकते हैं, यानी कुछ सैलरी वगैरह अगर देनी है, जैसे कि आपने सोसाइटी का सेक्रेटरी रखा है या क्लर्क रखा है तो वो काम कर रहे हैं, उन्हें अगर सैलरी देनी है तो आप फंड से दे सकते हैं, अदरवाइज़ बाकी फालतू में फंड का पैसा जो है वो यूज़ नहीं करना है, सिर्फ नेट प्रॉफिट जो है सोसाइटी के वही आप यूज़ कर सकते हैं बांटने के लिए, ठीक है। अब नेट प्रॉफिट कैसे कैलकुलेट करने हैं, मान लीजिए कोई भी ग्रॉस प्रॉफिट सोसाइटी का जितना भी बना है उसमें से आपको जितने भी आपको इंटरेस्ट वगैरह अगर किसी को देना है जहाँ से लोन ले रखा है, तो छः महीने से ज़्यादा का अगर आपका वो ड्यू है इंटरेस्ट किसी को देना है, वो इंटरेस्ट वहाँ से माइनस करना है, आपके जो इस्टेब्लिशमेंट चार्जेस हैं वो माइनस करने हैं, दूसरे जो इंटरेस्ट आपको लोन या डिपॉजिट पर देने हैं, ऑडिट फ़ी हो गई या वर्किंग एक्सपेंसेस, रिपेयर, रेंट वगैरह, ये सारा पैसा आपको जब ग्रॉस प्रॉफिट जब आप निकालेंगे तो उसके पीछे जो आपको बचेगी वो रहेगी आपकी नेट प्रॉफिट। और इस नेट प्रॉफिट में हालांकि आपको पिछले साल मान लीजिए कोई इंटरेस्ट आना था जो कि तब नहीं आया और इस साल आया है, तो आप उस इंटरेस्ट को इस नेट प्रॉफिट में ज़रूर जोड़ सकते हैं और फिर जो नेट प्रॉफिट बनेगी उसी का पैसा जो है वो आप अप्रोप्रिएट कर सकते हैं, यानी वो बांट सकते हैं अपने मेंबर्स में डिविडेंड के तौर पर या फिर दूसरी दूसरी चीज़ों के तौर पर। इसके अलावा फंड्स का पैसा जो है वो आपको बांटना नहीं है, ठीक है। अब जो नेट प्रॉफिट बनेगी इससे आप क्या क्या कर सकते हैं। सबसे पहले तो 25% जो भी नेट प्रॉफिट बनेगी उसका 25% आपको रिजर्व फंड में डालना है, ताकि कल को कोई मुसीबत अगर सोसाइटी पे आ जाए तो रिजर्व फंड जो है उसका पैसा इस्तेमाल करके आप उस प्रॉब्लम से निकल सकें। आपके कोई फंड ही नहीं होगा तो कल को सोसाइटी डूब जाए तो कहाँ से फिर वो सोसाइटी तो गई ही गई। तो इसलिए 25% पैसा जो है नेट प्रॉफिट का वो आपको रिजर्व फंड में डालना है। उसके बाद जो 75% बचेगा उसमें से आपको डिविडेंड देना है, आप डिविडेंड दीजिए शेयर कैपिटल पर, आपको किसी को बोनस देना है मेंबर को, आप बोनस दे सकते हैं। और एक और चीज़ जो है वो है कि अगर आपको चैरिटी देनी है किसी भी एनजीओ वगैरह को या किसी समाज सेवा में आपको चैरिटी देनी है किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी को, तो वो आप टेन परसेंट से ज़्यादा नेट प्रॉफिट का जितना भी पैसा रहेगा उस पैसे से दस परसेंट मैक्सिमम उस पैसे का दस परसेंट जो है वो आप चैरिटी में दे सकते हैं, डोनेशन में दे सकते हैं। लेकिन वो चैरिटी जो है वो या तो गरीबों की चैरिटी होनी चाहिए, या तो एजुकेशन के लिए चैरिटी होनी चाहिए, या मेडिकल रिलीफ के लिए, या फिर कोई भी दूसरी तीसरी जो पब्लिक यूटिलिटी की चीज़ है वहाँ पर आप चैरिटी दे सकते हैं। लेकिन किसी रिलीजियस टीचिंग या पॉलिटिकल अगर एजेंडा की तरफ अगर आप कहें कि हम चैरिटी देना चाहते हैं तो वो चीज़ नहीं है, ठीक है। तो पॉलिटिकल चैरिटी नहीं करनी है, रिलीजियस चैरिटी नहीं करनी है। बाकी अगर किसी गरीब को पढ़ाई के लिए या मेडिकल के लिए चाहिए तो वो आप दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद कहता है कि जो कोऑपरेटिव सोसाइटी चार परसेंट के हिसाब से डिविडेंड दे रही है अपने मेंबर को, यानी उसके पास काफ़ी पैसा है, तो अगर काफ़ी पैसा है तो फिर भैया आपको जो state Jammu and Kashmir cooperative union का जो एजुकेशन फंड है उसमें भी पैसा आपको कुछ ना कुछ देना चाहिए, ठीक है। उसके बाद है इन्वेस्टमेंट ऑफ फंड, ठीक है, कि फ़ंड जो भैया आपको जो मिलते हैं, हमने नेट प्रॉफिट की बात तो कर ली कि आप नेट प्रॉफिट यहाँ यहाँ दे सकते हैं। अब मान लीजिए आपको फ़ंड्स मिले हैं, गवर्नमेंट की तरफ से मिला है कुछ, या लोगों ने कोई फ़ंड वगैरह डोनेट की है, उसका पैसा कहाँ यूज़ करना है? आप उसका पैसा जो है गवर्नमेंट सेविंग में लगा सकते हैं जहाँ पर आपको इंटरेस्ट मिलेगा। आप सिक्योरिटीज़ खरीद सकते हैं जहाँ पर आपको इंटरेस्ट मिलेगा। आप किसी दूसरी cooperatives societies के शेयर खरीद सकते हैं जहाँ पर आपको इंटरेस्ट मिलेगा, या आप बैंक में एफडी वगैरह करा सकते हैं, वहाँ पर आपको पैसा मिलेगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप कर सकते हैं फंड से रजिस्ट्रार के अप्रूवल के साथ, ठीक है। फंड का इस्तेमाल आप इन चीज़ों में करेंगे और नेट प्रॉफिट का इस्तेमाल करना है तो वो आप फिर डिविडेंड दीजिए या जो मर्ज़ी दीजिए, वो आपके ऊपर डिपेंड है, ठीक है। उसके बाद लोन जो है सोसाइटी, अगर कोऑपरेटिव सोसाइटी किसी को लोन देना चाहती है वो भी रिस्ट्रिक्शन रहती है। सबसे पहले तो भैया लोन देना है किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी को तो वो अपने मेंबर को ही देगी, मेंबर्स के अलावा नॉन मेंबर्स को लोन नहीं देगी जम्मू कश्मीर के रूल के मुताबिक, ठीक है। और अगर बाकी भैया किसी दूसरी कोऑपरेटिव सोसाइटी को लोन देना है, एक सोसाइटी अगर किसी दूसरी सोसाइटी को लोन देना चाहती है तो सबसे पहले तो भैया आप जाइए रजिस्ट्रार का सैंक्शन ले लीजिए। रजिस्ट्रार अगर कहता है कि लोन देना है दूसरी सोसाइटी को तो फिर आप दे दीजिए, अदरवाइज़ आपको नहीं देना है, ठीक है। उसके बाद चैप्टर एट और आज का जो लास्ट चैप्टर हम पढ़ेंगे वो रहेगी audit, inquiry, inspection and surcharges, ठीक है। तो आज के लिए हम ये आखिरी चैप्टर जो है वो आज के वीडियो में पढ़ेंगे, इसके अलावा जो आठ पढ़ेंगे फिर वो हम नेक्स्ट वीडियो कल पढ़ेंगे। तो सबसे पहले ऑडिट की देखें तो ऑडिट करवाने का किसको यहाँ पर पावर दी गई है, तो रजिस्ट्रार कहते हैं या तो खुद ऑडिट कर सके कर सकता है सोसाइटी का, या फिर वो अपने तरफ से कोई ऑडिटर जो है वो बिठाएगा और वो जो है वो सोसाइटी जो है cooperatives societies उनका ऑडिट करेगा। एटलीस्ट एक साल में एक ऑडिट जो है वो होना चाहिए रजिस्ट्रार की तरफ से या उसके द्वारा अपॉइंट किए गए इंसान से, इससे कम नहीं रहेगा, ठीक है। और इस ऑडिट।
तो ऑडिट में होगा क्या कि ओवर ड्यूज़ जो हैं, यानी जो भी पैसा देना है किसी सोसाइटी को, उसका पूरा जो है वो वेरिफिकेशन रहता है, वो सोसाइटी का कितना कैश बैलेंस रह रहा है, उसकी कितनी सिक्योरिटीज़ हैं, उसकी एसेट की कितनी वैल्यू, उसकी लाइबिलिटीज़ की कितनी वैल्यू है, ये सब कुछ है उस ऑडिट में देखा जाता है, ठीक है। अब ऑडिट में दो चीज़ें होती हैं, दो तरह के ऑडिट रहते हैं, तो होते हैं रिक्यूरिंग ऑडिट और दूसरे रहते हैं री ऑडिट। अब रिक्यूरिंग ऑडिट क्या होते हैं, वो जो रेगुलर जो हैं साल दर साल हो रहे हैं, ठीक है, ईयरली बेसिस पर हो रहे हैं, मंथली बेसिस या क्वार्टरली बेसिस पर, यानी जो एक अल्टरन लगातार हो रहे हैं सीक्वेंस में, उसे रिक्यूरिंग ऑडिट कहा जाता है। और री ऑडिट हो गया, मान लीजिए कोई ऑडिट हुआ है और उसमें किसी चेकिंग की गुंजाइश अगर लगती है कि भाई अगर प्रीवियस जो ऑडिट हुआ उसमें सही तरीके से चेकिंग नहीं हुई, उसकी वेरिफिकेशन अच्छे से नहीं हुई, तो रजिस्ट्रार कहेगा कि भैया आप उसको री वेरीफाई कीजिए। तो वो जो दोबारा से एक एडिट को वेरीफाई करने के लिए जो है दोबारा एडिट ऑडिट करवाया जाता है उसको री ऑडिट बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद Cooperatives societies जो हैं ये ऑडिट फ़ी देने की जिम्मेदारी, यानी जो भी ऑडिट का खर्चा आएगा वो फ़ी जो है वो सारी सोसाइटी देती है, रजिस्ट्रार नहीं देता, ठीक है। उसके बाद मान लीजिए कहते हैं कि डिफेक्ट कोई आ गया, यानी ऑडिट हुआ उसमें कुछ लगा कि भाई गड़बड़ है, ठीक है। If the result of the audit, कि अगर ऑडिट के रिजल्ट जो है उसमें कोई डिफेक्ट दिखाई देता है तो रजिस्ट्रार जो है वो डिफेक्ट के डिफेक्ट जो है वो वो सोसाइटी को भेजेगा एक नोटिस के थ्रू, ठीक है। और वो सोसाइटी से कहेगा कि ये डिफेक्ट जो है भैया आप इस डिफेक्ट को रेक्टिफाई कीजिए। और रेक्टिफाई करने के लिए कितने दिन हैं आपके पास, पैंतालीस दिन है, यानी पैंतालीस दिन जब आपको नोटिस मिला है उसके बाद पैंतालीस दिन है, पैंतालीस दिन के अंदर आप ये गलती जो है इसको सुधारिए जो ऑडिट में देखने को मिली है। और मान लीजिए कि अगर रजिस्ट्रार की उस पीरियड के अंदर जो है वो रेक्टिफिकेशन नहीं करता है सोसाइटी, तो उसके बाद रजिस्ट्रार जो है अगेन उनको बोलेगा कि भैया आप बताइए, अगेन उसको पैंतालीस दिन दिए जाएंगे और पैंतालीस दिन के अंदर आप या तो रेक्टिफाई कीजिए, और रेक्टिफाई नहीं कर सकते तो आप कारण बताइए आखिर कि आखिर ये गलती हुई क्यों है और आप इसको क्यों रेक्टिफाई नहीं किए कर सकते। तो पहले एक पैंतालीस दिन पहले मिलते हैं और अगर इस पैंतालीस दिन में काम ना भी हो तो फिर से आपको एक पैंतालीस दिन और मिलते हैं अपनी गलती सुधारने के लिए, ठीक है। और अगर नहीं गलती सुधारोगे तो फिर भैया पनिशमेंट मिलेगी, ठीक है। उसके बाद इंस्पेक्शन जो है बुक्स, अगर Cooperatives societies की जो बुक्स हैं यानी रिकॉर्ड्स वगैरह हैं उनकी इंस्पेक्शन जो है उसकी पावर अगर रजिस्ट्रार के पावर है पास है, बिल्कुल रजिस्ट्रार के पास पूरी पूरी पावर है कि वो किसी भी बुक के लिए या किसी भी रिकॉर्ड के लिए उसकी इंस्पेक्शन या इंक्वायरी करवा सकता है अगर उसको क्रेडिटर की तरफ से कोई भी कंप्लेन मिली है, ठीक है। ये तो मेंबर की तरफ से भी कंप्लेन मिली है तब भी वो इंस्पेक्शन करवा सकता है रिकॉर्ड्स की, बुक्स की, और अगर क्रेडिटर की तरफ से कोई एप्लीकेशन मिली है, कोई कंप्लेन मिली है, तब भी जो है वो उसका डॉक्यूमेंट्स के लिए उसको इंस्पेक्शन उसकी करवा सकता है, ठीक है। कॉस्ट जो है इंक्वायरी की, यानी इंक्वायरी अगर कोई होती है, कोई गलती होती है, कोई कंप्लेन आती है क्रेडिटर की तरफ से और इंस्पेक्शन करवानी है, तो उस इंस्पेक्शन की भी जो कॉस्ट रहेगी उसका सारा खर्चा भी सोसाइटी के ऊपर आएगा, ठीक है। तो रजिस्ट्रार करवा, रजिस्ट्रार के पास पावर सब है, लेकिन पैसा खर्चना रजिस्ट्रार को बिल्कुल भी नहीं है, पैसा सारा सोसाइटी को ही देना है, ठीक है। उसके बाद सर चार्जेस हो गए। सर चार्जेस यानी जो सोसाइटी की तरफ से पैसा किसी को एक्स्ट्रा दे दिया, ठीक है, इन्होंने कहता है कि अगर ऑडिट, इंक्वायरी या इंस्पेक्शन में ये पाया जाए कि अगर किसी इंसान ने किसी दूसरे इंसान को लोन के तौर पर या किसी भी तरह से ज़्यादा पैसा दे दिया है या गलत तरीके से किसी को पैसा दे दिया है, तो भैया वो फिर इंसान वो तो फंस गया, ठीक है। तो उसके लिए फिर रजिस्ट्रार जो है वो बिल्कुल इंक्वायरी बैठाएगा और उस इंसान से बिल्कुल उसकी फुल इंक्वायरी होगी, उससे पूछा जाएगा कि आखिर आपने ये गलती क्यों की है। और अगर उसके बाद जो है इंसान उसको सुना भी जाएगा, ऐसा नहीं कि उसको सुना नहीं जाएगा, उसको पूरा रजिस्ट्रार उसको मौका भी देगा सुनने का। उसके बाद जो है अगर फिर भी लगता है कि इसकी गलती थी तो रजिस्ट्रार या तो उसको कहेगा कि भैया जो भी आपने पैसा फालतू का दिया है वो पैसा फिर से आप सोसाइटी को दीजिए, या तो फिर अगर आप पैसा नहीं दे सकते तो भैया फिर आपको कॉम्पनसेशन के तौर पर पैसा जो है वो देना ही देना है, ठीक है। अदरवाइज़ फिर पनिशमेंट जो है रजिस्ट्रार जो भी डिसाइड करेगा उसके लिए वो उसके लिए तय रहेगी, ठीक है। तो ये हैं सात, सॉरी ये जो आठ चैप्टर हैं जो आज की वीडियो में हमने पढ़े, बहुत लंबी वीडियो हो गई इसलिए हमने दो नहीं बनाए पूरे। तो उसके बाद ये सेटलमेंट ऑफ डिस्प्यूट और इसके आगे के जो चैप्टर हैं ये कल की वीडियो में आपको मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही है, तो देखिए, I hope आपको अच्छा लगेगा। कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।